दोस्तों हम लोग रेस्टरों के लिए एक वेबसाइट क्रियेट कर रहे थे और अभी तक हमने काफी कुछ कवर अप कर लिया है और यहां पर आपका स्लाइडर था और यह सारी चीज़े थी इसमें से हमने बहुत सारी चीज़े बना ली है मैं आपको रेकुमेंड करूंगा अगर आप डिरेक्ली इस वीडियो को देख रहे हो फर्स टाइम तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए और प्लेलिस सेक्शन को चेक करके पहली वीडियो से आप सीख सकते हैं बेसिकली कि आप इस सीरीज का दौरान टोटल क्या-क्या चीज़े सीखने वाले ह अब वहां से एक ओवर्वियू ले सकते हो और आज हमारा ये एर्थ वीडियो होने वाला है और लास्ट टाइम मैं ने नोटिस किया कि वैसा तो जो मेरी वीडियो थी उसकी डियरेशन काफी जादा थी 31 मिनट्स हमारा वो वीडियो का डियरेशन चला गया था बट इस टिल magnificent है मेरे पास लगे हुए है मेरे ये products अब the cards कहलो supervision कहलो section कहलो doesn't matter मेरे पास 9 products है यहाँ पर हरेक अंदर अपनी image है हरेक के अंदर उनकी star ratings है and product का title product का name है हमने जो create किया हमने ये create कर लिया हमने अपने card's create कर लिया हमारे products create कर लिया At the same time, if the shadows था, हमने वो भी apply कर लिया है already. Then, यह हमारे product के images है, product की star rating है, and title है. But, जो last video के अंदर हमारा रहा गया, वो था यह zoom effect. जब मैं इसके ओपर mouse ले करके जाता हूँ, when I place mouse on a particular product, so you can see that it's getting zoomed. ठीक है, तो इस effect को actually हम लोग hover effect कहते हैं. H-O-V-E-R, आप इसे चाहे हैं, तो H-O-V-E-R पढ़ लो, फरक नहीं पढ़ता. But, hover का मतलब होता है, क्या होगा, जब आप किसी चीज के ऊपर mouse प्लेस करोगे. It means, hover means what will happen when you will place your mouse on a particular thing or particular area. ठीक है, तो मेरी requirement यह है, कि जब मैं इसके ऊपर hover करू, तो यह जो है, वो zoom हो जाए, किसी एक time period के अंदर, few seconds के अंदर. ठीक है, तो यह effect जो है, मुझे अपने सारे products के साथ चाहिए, चाहें, वो किसी के ऊपर भी mouse जाए. Currently, वो चीज जो है, हमारे इस वाले में missing है, right? बहुत ही simple सा code है, मैं आपको directly करके दिखाता हूँ, कि यह आप कैसे implement कर सकते हो. अगर आपने अब तक पिशली वीडियो को नहीं देखाया, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि आप description को check करें, और playlist आपको मिलेगा, वहां से आप अब तक की 7 की 7 वीडियो आप चेक कर सकते हो, ठीक है, और यह सारे आपको playlist के अंदर यहां भी मिल जाएंगे, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है. वीडियो को start करने से पहले, अगर आप हमारे चैनल पे new है, तो subscribe करें, bell icon को click करके all notification का on करें, तक कि आपको latest videos को notification विलती रहें, और यह वो playlist है, जिसकी मैं बात कर रहा था, already मैंने आप web development, software development, programming, game development, CSS, PHP, college projects, बहुत कुछ है जो मैंने सिखा रखा है, JavaScript and all, आप चाहें तो एक बार उसको check कर सकते हो, आपको बहुत पसंद आएगा, और projects भी हैं उसके अंदर, right, so, मुझे यहाँ पर चाहिए अपने index का code, और जो हमारा top category है, उसके CSS का code, right, तो मैंने उसको open कर लिया है, यहाँ पर, जादा कुछ नहीं करना है, मेरी requirement यह है, देखो, अगर इसकी understanding ले, तो यह जो तीन products है, वो एक बड़े div के अंदर है, right, एक बड़ा div है हमारे पास, उसके अंदर तीन छोटे div लगे हुए हैं, अगर आपको याद हो तो, अगर मैं अपने index file में आता हूँ, तो top category की मेरी, sorry, top cat की मेरी एक main div है, उसके अंदर top cat product की मेरी छोटा पहला div, छोटा दूसरा div, छोटा तीसरा div, और यह top cat मेरा यहाँ पर खतम, then दूसरे वाले का start हो रहा है, that is for this one, right, यह वाला top category, basically हमारे पास एक बड़ा div है, one main div and inside the main div we have three small div, right, तो मेरी requirement है कि यह जो small div है, यह छोटे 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 div है, हमें actually उसे zoom करना है, not कि यह कि हम किसी पर भी click करें और सारा का area zoom हो जाए, no, हमें individual product को zoom करना है, उस चीज के लिए जो हमारी ID लगी हुई है, जो हमारा class लगा हुआ है, that is top cat product, तो यहाँ पर मैं आता हूँ और जो मेरा top cat product का CSS है, यहाँ पर मैं आकर कि क्या कहूँगा, transition, transition, colon, transform, t-r-a-n-s-f-o-r-m, और transform के बाद आपको यहाँ पर, let us say मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 1s, now make sure यह 1s है, it's not 1-5, so 1s means time, your time period, 1 second, ओके एक second का time हमें लेना है, यहाँ पर आकर के आप क्या कहोँगे, आप exactly इसे copy कर लोगे, और यहाँ पेस्ट करके, colon, h over, या फिर यह hover है basically, तो आप यह apply करोगे, इसका meaning यह है, what will happen, क्या होगा, जब आपना mouse जो है, वो इसके उपर place करोगे, ठीक है, तो यहाँ पर आकर के, मैंने इसको specify किया, transform, colon, scale, bracket, और यहाँ पर, मैंने specify कर दिया, इसको 2, यहाँ पर आकर के semi colon, मैं save करना हूँ इसको, और यहाँ पर आकर के refresh कर रहा हूँ, जब मैं इसके उपर mouse ले करके जाऊंगा, तो आप notice करोगे, यह almost double हो रहा है, it's getting twice of its actual width, reason is, अगर आप यहाँ पर notice करो, तो मैंने इसको 2 प्रोवाइट किया है, now 2 जो है, वो represent कर रहा है यहाँ पर 200 percentage को, ठीक है, तो यह आपका currently जो इसकी है size, वो है 100%, और अब यह 200% बन गया, मेरी requirement वो नहीं है, यह तो a little bit हमें requirement, a slide सा, तो आप इसमें देखो, अगर आप इसको 1 करोगे, तो कुछ भी नहीं होगा, it will not reflect, because 1 means 100%, it's actually 100%, यह आपका already 100% है, तो आप mouse place करोगे, तो भी आपको impact देखने को नहीं मिलेगा, right, you will not see any impact, if you will provide 1 scaling size, because it's already 100, so जो value होगी, it should be greater than 1, it can be let us say 1.5, और अगर मैं इसको provide करके, यहाँ पर आपका save and refresh करो, तो यह आप notice करोगे 1.5 है, अगर मैं इसको 1.1 करता हो, it means 110%, okay, so a little bit, so देखो, यह आपका slow motion में आएगा, now basically, यह 1.1% का scale size होने में, आपका time ले रहा है 1 second, अगर आप इसको 5 second कर दोगे, तो यह slow हो जाएगा, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर refresh करो, तो यह 5 seconds के अंदर, 1.1 का scaling effect आपको provide करेगा, नो मुझे इतना नहीं करना, obvious ही बात है, मेरा timer रहने वाला है, यह 1, और यह रहेगा हमारा 0.5, और यहाँ पर आकर करके, अगर मैं refresh करता हूँ, तो आप notice करोगे, कि यह I think हमारा वो effect बन चुका है, ठीक है, तो आप यहाँ से उसको verify कर सकते हो, उसे match कर सकते हो, Now, let's try to understand this code, transition लगानी है, हमें छोटे मुटे कुछ animations परफॉर्म करने हैं, transition लगानी है, एक effect लगाना है, What is transform, आपने एक movie देखी होगी, या सुना होगा, transformer, basically, वो एक robot है, जो car में transform हो जाता है, right, transformer is a robot, that can also get transformed into a car, and vice versa, इसका opposite भी हो जाता है, right, so transformer, transform का मीनिंग क्या होता है, object की shape change करना, to change the shape of an object, देखो, अब यह नहीं है कि आप इसका shape ही change करोगे, it can be anything, आप उसको resize कर सकते हो, आप उसको move कर सकते हो, anything, that will be considered as transform, ठीक है, उसमें changes करना, तो मैंने इसको बताया, एक transition लगाना है, और transform करना है, and जो object है मेरा, वो एक second का time लेगा, transform होने के लिए, it will consume one second time, to get transformed, right, अब जब इस product के ऊपर, mouse hover होगा, तो क्या होगा, यह transform हो जाएगा, it will get changed, और क्या change होगा, उसका जो scale है, उसका size है वो बढ़ जाएगा, right, उसकी body का एक structure जो है, वो change होगा, and structure कितना change होगा, 105%, currently वो by default 100% होता है, तो वो 5% आपका बढ़ जाएगा, ठीक है, तो यह meaning बनता है इन दोनों लाइनों का, अगर आप इसको यहाँ से हटा करके, यहाँ रख दो होए, तो यह काम नहीं करेगा, it will not work, misfunctioning होगी, तो अगर मैं आपको इसको refresh करके दिखाओ, तो by default यह आपका काम खराब करेगा, let me make it 1.5%, see this, by default, मैं mouse hover भी नहीं कर रहा है, still it's getting that animation, because यह confused हो गया है, it's getting confused, कि वो इस वाले transform को run करें, या इस वाले transform को run करें, it's getting confused, और web browser got confused, either to run this transform code, और this transform code, तो basically वो इस वाले को run कर रहा है, हाँ आप यह कर सकते हो, कि आप इस line को यहाँ से cut कर दो, और यहाँ paste करके, अगर आप इसको save करो, और यहाँ पर आकर करें refresh करो, तो भी आपको वो काम नहीं होगा, तो जनरल यह कई बार काम कर जाता है, but still it's good idea to create two different parts, एक आपका hover के लिए, आप एक separate code रखो, ठीक है, ताकि उसको मालूम पड़े है, कि यह हमारा timer है, और यह हमारा mouse hover करने के लिए है, यहाँ पर आकर मैं save and refresh करता हूँ, तो यह हमारा normal है, और यह हमारा mouse hover करने के बाद है, edge over करने के बाद है, ठीक है, तो मैंने उस feature को भी यहाँ पर create कर लिया है, और अगर आपको यह थोड़ा सा slow लगता है, बैल आइकन को क्लिक करके और नोटिफिकेशन कौन करें तक कि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, मैं मिलता है आपसे अगली वीडियो में, थाइंक्स पर वाचिंग गाईज,